Hello students, welcome to IGNOU Hindi classes. I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में हम BHDE 142, जिसका नाम है राष्ट्रीय काव्यधारा, आज हम इसके कुछ इम्पॉर्टेंट एंड प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को देखेंगे और साथ ही उनके आंसर्स को भी कवर करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता देती हूँ कि आपके इस पेपर में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं लास्ट ईयर के, मैंने उन सबको कवर किया है। ये इस वीडियो का पहला पार्ट है। एक मैं इसके बाद मैं एक दूसरा पार्ट और बनाऊंगी जिसमें कुछ बाकी के जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं उनको भी करवाऊंगी, उनके आंसर्स भी आपको करवाऊंगी। अभी हम वीडियो शुरू करते हैं जिससे कि आपको ना पता लगेगा कि मैंने क्वेश्चंस को किस तरह से लिखा है और उनके आंसर्स को किस तरह लिखा है। ठीक है, तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है मैथिलीशरण गुप्त का परिचय देते हुए उनके इतिहास बोध की चर्चा कीजिए। ठीक है, इसी के साथ मैंने दूसरा क्वेश्चन लिखा है, मैथिलीशरण गुप्त के काव्य में अभिव्यक्त समाज सुधार के स्वरों की चर्चा कीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मैथिलीशरण गुप्त के काव्य के संरचना पक्ष पर विचार कीजिए। और आखिरी क्वेश्चन है, राष्ट्रीय चेतना के विकास में मैथिलीशरण गुप्त के योगदान पर प्रकाश डालिए। ये जितने भी चारों क्वेश्चन हैं ये सारे किनसे रिलेटेड है? मैथिलीशरण गुप्त से। ठीक है, और इनमें से कोई भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाएगा, मैंने सारे ही टॉपिक को क्वेश्चंस में कन्वर्ट करके लिखा है और जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको भी साथ में लिखा है, तो आपसे इस तरह कोई सा भी क्वेश्चन पूछ लें, जो मैं आंसर अब बताने वाली हूँ आपको वही आंसर लिखना होगा। बस ध्यान रखना है ये, बस आपको ये ध्यान रखना है कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, जो पूछा गया है आप मेरे इस आंसर में से सिर्फ उसी आंसर को उसके अंदर लिखेंगे। तो अभी हम आंसर देखते हैं इसका। राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त द्विवेदी युग के सर्वाधिक लोकप्रिय कवि हैं। मैथिलीशरण गुप्त का जन्म 3 अगस्त सन 1886 को चिरगांव के एक वैश्य परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम सेठ रामचरण और माता का श्रीमती काशीबाई था। सेठ रामचरण धार्मिक प्रवृत्ति के पुरुष थे। धार्मिक कथा वार्ता, भजन पूजन उनका दैनिक नियम था। स्वभावतः गुप्त जी पर भी इस वातावरण का प्रभाव पड़ा। गुप्त जी की आरंभिक शिक्षा झांसी के राजकीय विद्यालय में हुई। झांसी से लौटने पर स्वतंत्र रूप से संस्कृत, हिंदी तथा बंगला साहित्य का अध्ययन किया।
धीरे धीरे कथा साहित्य तथा उपन्यास आदि में रुचि बढ़ने लगी। इतिहास, पुराण आदि के साथ संस्कृत के काव्य और नाटकों का भी इन्होंने अध्ययन किया। कालिदास गुप्त जी के अत्यंत प्रिय कवि थे। अंग्रेजी सीखने का प्रयत्न भी किया, परंतु उसमें विशेष गति नहीं रही। गुप्त जी का पारिवारिक जीवन अधिक सुखी नहीं रहा। इनकी दो पत्नियों की असमय मृत्यु हुई। यहाँ पर असमय या मैं नहीं लिख पाई हूँ, तो यहाँ पे या लिखा हुआ है, असम नहीं है, असम की जगह असम नहीं होकर या भी है साथ में, तो असमय मृत्यु हुई। उनकी तीसरी पत्नी सरयू देवी और उनके एकमात्र पुत्र श्री उर्मिला शरण गुप्त हैं, उन जिन्होंने प्रकाशन आदि का कार्यभार संभाला। उन्हें अपने परिवार में सभी प्रकार का मान सम्मान प्राप्त हुआ। कवि की स्वर्ण जयंती के अवसर पर महात्मा गांधी ने उन्हें मैथिली काव्यमान ग्रंथ भेंट करते हुए राष्ट्रकवि की उपाधि से सम्मानित किया। 1936 में साकेत के लिए हिंदुस्तानी अकेडमी पुरस्कार और 1938 में मंगलाचरण पारितोषिक प्राप्त हुआ। 1946 में हिंदी साहित्य सम्मेलन ने उन्हें साहित्य वाचस्पति से अलंकृत किया। 1948 में आगरा विश्वविद्यालय और 1960 में काशी विश्वविद्यालय ने डीलिट की मानद उपाधि देकर उन्हें सम्मानित किया। उन्नीस सौ बावन में गुप्त जी राज्यसभा के सदस्य मनोनीत हुए। उन्नीस सौ चौवन में पद्म भूषण से उन्हें सम्मानित किया गया। 12 दिसंबर 1964 को गुप्त जी का देहांत हुआ। तो ये तो था गुप्त जी का जीवन परिचय, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे इनकी रचनाओं की। मैथिलीशरण गुप्त की काव्य रचनाओं की संख्या 34 के आसपास है। उन्होंने 50 वर्षों तक इन्होंने 50 वर्षों तक काव्य लेखन किया। मूल काव्य रचनाओं के अलावा गुप्त जी ने उर्दू, संस्कृत और बंगला के ग्रंथों का हिंदी में अनुवाद किया है। उनकी संख्या लगभग 9 है। अब हम यहाँ पे इनकी कुछ गुप्त जी की काव्य रचनाएं देखेंगे, जो कि हैं जयद्रथ वध, झंकार, रंग में भंग, भारत भारती, साकेत, यशोधरा, विष्णुप्रिया, पंचवटी आदि। इसके बाद हम इनके अनुवाद ग्रंथ देखेंगे जो उन्होंने अनुवाद किए थे।
विरहिणी वज्रांगना, मेघनाथ वध, पिलासी का युद्ध, वीरांगना आदि। ये थे इनके अनुवाद ग्रंथ। इसके बाद हम देखेंगे इनका काव्य का भाव पक्ष, काव्य की विशेषताएं या फिर हम काव्य की प्रवृत्तियां भी कह सकते हैं। तो सबसे पहले इसके अंदर आता है अतीत का आधार या फिर इतिहास बोध, ठीक है, जिसे हम इतिहास बोध कह सकते हैं। जनमानस में राष्ट्रीय चेतना जगाने के लिए और वर्तमान दुर्दशा के कारणों को जानने के लिए मैथिलीशरण गुप्त ने अतीत के वैभवशाली भारत का चित्रण अपनी कविताओं द्वारा प्रस्तुत किया। हम कौन थे, हम क्या हैं और क्या होंगे, यह जानने की जिज्ञासा लोगों में उत्पन्न हो और जिससे भारतीय सांस्कृतिक गरिमा और सभ्यता को वे जान सके और गुलामी की श्रृंखलाओं को तोड़कर एक स्वतंत्र भारत के निर्माण में अपना योगदान दे सके। गुप्त जी ने अतीत के भव्य और उदार चरित्रों को कथाओं के माध्यम से युग की आवश्यकता के अनुसार एक कुशल चित्रकार की भांति नया रूप देकर प्रस्तुत किया। गुप्त जी अतीत की वैभवशाली परंपरा में विश्वास रखते थे। उनका मानना था कि भारत की प्राचीन सभ्यता ही जनता को वह संदेश, वह प्रेरणा दे सकती है जिससे राष्ट्रीय भावना का निर्माण हो सके। इसके बाद अगला काव्य की जो विशेषता है वो है नारी सम्मान की भावना। मध्यकालीन सामंतवादी समाज में नारी को केवल भोग की वस्तु माना जाता था। उसका कार्य क्षेत्र केवल उसका घर था और शिक्षा दीक्षा प्राप्त करने का अधिकार भी नहीं था। आधुनिक युग की इस विचार दृष्टि में नारी की स्थिति को समाज और देश के लिए अत्यंत हानिकारक माना। नारी की स्वतंत्र अस्मिता, कार्य करने की कुशलता और बुद्धिमत्ता को पहचानने का प्रयास किया गया। देश के एक विकास में सहयोग देने वाली महत्वपूर्ण शक्ति के रूप में उसे पहचाना गया। गुप्त जी ने साकेत, यशोधरा, विष्णुप्रिया, रावली, जयिनी काव्य रचनाओं में नारी को उच्च और मधुर प्रेरणामयी सहयोगिनी के रूप में दिखाने का प्रयास किया है। हिंदी साहित्य के काव्य क्षेत्र में जो कुछ ऐसे नारी पात्रों की उपेक्षा हो रही थी जिनके त्याग, उदारता और वेदना की अब तक कहीं भी चर्चा नहीं हुई थी, गुप्त जी ने साकेत में उर्मिला और यशोधरा में राहुल जननी की वेदना को स्वर देकर नारी के अस्तित्व बोध को अभिव्यक्त किया है।
तीसरा है राष्ट्रीय भावना। मैथिलीशरण गुप्त की राष्ट्रीय भावना उच्च कोटि की थी। उनका संपूर्ण साहित्य भारत की सामूहिक चेतना का प्रतिनिधित्व करता है। उन्होंने भारत को एक इकाई के रूप में देखा। उनके दृष्टि में हिंदुओं का अर्थ है हिंदुस्तान में रहने वाला व भारत माता के चरणों में सर्वस्व समर्पित करने वाला। गुप्त जी ने स्पष्ट शब्दों में गौरव के साथ इस बात की घोषणा की है। यहाँ पे दो पंक्तियाँ हैं। हम हैं हिंदू की संतान, जिए हमारा हिंदुस्तान। अगला जो स्वर आता है या काव्य की जो विशेषता है वो है समाज सुधार का स्वर। गुप्त जी की रचनाओं में हिंदू मुस्लिम एकता, अछूत उद्धार, विधवा विवाह का समर्थन, बाल विवाह आदि का मार्मिक वर्णन हुआ है, जो इनके समाज सुधार विषयक प्रवृत्ति का परिचायक है। अछूत उद्धार के संबंध में इनका कथन है, इन्हें समाज नीच कहता है पर हैं ये भी तो प्राणी, इनमें भी मन और भाव हैं, किंतु नहीं वैसी वाणी। ठीक है, इसके बाद हम इसमें देखेंगे गुप्त जी के काव्य का संरचना शिल्प या फिर शिल्प पक्ष, ठीक है, या फिर रचना विधान भी कह सकते हैं, है ना। तो कुछ भी बोलो, आपको अगर इसमें से कुछ पूछा जाता है, रचना विधान पूछे, संरचना शिल्प पूछे, गुप्त जी की संरचना शिल्प बताइए काव्य की, या काव्य का रचना विधान बताइए, है ना, या शिल्प पक्ष बताइए, तो आपको ये लिखना होगा जो अब हम पढ़ेंगे। गुप्त जी की भाषा शुद्ध और परिष्कृत खड़ी बोली है। उसमें ब्रज भाषा की भांति माधुर्य एवं सरसता है। कहीं कहीं संस्कृत के तत्सम शब्दों के कारण दुर्बोधता अवश्य आ गई है, फिर भी भाषा के प्रवाह में किसी प्रकार का अंतर नहीं दिखाई पड़ता है। उनकी भाषा में विषय अनुसार ओज, प्रसाद और माधुर्य तीनों गुणों का समावेश है। कहीं कहीं आंचलिक और देशज शब्दों का प्रयोग हुआ है। लोकोक्तियों और मुहावरों को प्रयोग से भाषा में विशेष सजीवता दिखलाई पड़ती है। गुप्त जी की शैली में चार रूप दिखलाई पड़ते हैं, जिनमें प्रमुख है प्रबंधात्मक, उपदेशात्मक, गीति नाट्य, भावात्मक शैली आदि। गुप्त जी की रचनाओं में प्राय सभी रस मिलते हैं, किंतु करुण, विप्रलभ तथा वात्सल्य रस की प्रधानता है। वीर और शांत रस भी जहाँ तहाँ दिखलाई पड़ते हैं। इस प्रकार गुप्त जी जातीय परंपराओं के उपस्थापक, राष्ट्रीय गौरव के संदेशवाहक और भाषा के नवीन स्वरूप में प्रतिस्थापक सूर तुलसी के बाद हिंदी के सर्वाधिक लोकप्रिय कवि हैं।
तो यहाँ पर ये हमारा पहला क्वेश्चन ख़त्म होता है। अब इसमें आपने आंसर के अंदर देखा होगा कि ऊपर जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे, है ना, मैंने चार क्वेश्चन लिखे थे, वो चार क्वेश्चन कौन से थे मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ, जिससे कि आपको पता लगेगा कि मैंने इस आंसर में उन चारे ही क्वेश्चन का आंसर लिखा है। जितने भी पेज का ये चार से या पाँच पेज का आंसर है और इनके अंदर मैंने उन सभी क्वेश्चन को क्वेश्चन के आंसर्स को कवर कर लिया है। एक बार मैं आपको क्वेश्चन दिखा देती हूँ दोबारा से, ठीक है। तो देखो, पहला हमने परिचय पता पढ़ा कि मैथिलीशरण गुप्त का परिचय क्या था और फिर उनके इतिहास बोध की चर्चा भी की, जिसके अंदर हमने काव्य की विशेषता के अंदर हमने पता पढ़ा था अतीत का आधार और इतिहास बोध, ठीक है, तो हमने वो भी कवर कर लिया इसके अंदर। दूसरा था हमारा मैथिलीशरण गुप्त के काव्य में अभिव्यक्त समाज सुधार के स्वरों की चर्चा कीजिए, ठीक है। जैसे अगर आपका ये दूसरा क्वेश्चन है तो हमने काव्य की विशेषता के अंदर पढ़ा, समाज सुधार के बारे में भी पढ़ लिया, उनके समाज सुधार के स्वर को भी देख लिया। लेकिन अगर आपके पेपर में क्वेश्चन आता है ना ये कि मैथिलीशरण के गुप्त के काव्य में अभिव्यक्त समाज सुधार के स्वरों की चर्चा कीजिए, ठीक है, तो आप सिर्फ ना ये नहीं लिख के आएंगे समाज सुधार को लिख कर आ गए और आपका आंसर हो गया। हमने देखा कि समाज सुधार का जो स्वर था वो सिर्फ एक पेज भी पूरा नहीं था, ठीक है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले मैथिलीशरण गुप्त के बारे में थोड़ी सी परिचय उनका देना होगा। आ, मैं अगर बोलूँ तो आपको जितने भी क्वेश्चन पूछे जाए ना कवि से रिलेटेड, ये सारे कवियों के लिए इसके अंदर टोटल पाँच या छः कवियों के बारे में चर्चा की गई है और हम उन्हीं सभी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो सब देखने वाले हैं आगे। तो एक चीज़ मैं आपको इम्पोर्टेंट बता देती हूँ कि जितने भी कवि से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछे या उनका परिचय पूछ ले या उनके काव्य की किसी एक विशेषता के बारे में पूछे या पूरी ही सारे काव्य की विशेषता पूछ ले या उनके काव्य का शिल्प पूछ ले कि उनका शिल्प कैसा था काव्य का, ठीक है, या उनका महत्व पूछ ले, तो उन सभी के अंदर सबसे पहले आपको काव्य कवि का परिचय देना ही देना है। क्योंकि अगर आप सिर्फ आपसे पूछा है कि विशेषता बताइए मैथिलीशरण गुप्त के काव्य की, सुभद्रा कुमारी चौहान के काव्य की विशेषता बताइए, तो आप खाली काव्य की विशेषता लिख कर आएंगे ना तो आपका ना तो आंसर बड़ा होने वाला है, क्योंकि सोलह नंबर का आंसर क्वेश्चन आता है, एक क्वेश्चन सोलह मार्क्स का होता है, तो उसके हिसाब से देखें तो आपको सोलह नंबर में आप इतना तो नहीं लिखेंगे कि एक पेज का आंसर लिख देंगे, क्योंकि काव्य की विशेषता ज़्यादा से ज़्यादा कितनी होगी, तीन चार पेज के अंदर आ जाएगी, है ना। इतनी ज़्यादा बड़ी बड़ी भी नहीं होती है, किसी कवि की तो बहुत छोटी सी होती है, थोड़े में ही ख़त्म हो जाती है, इतना कुछ नहीं होता है कि आप इतना और अच्छे से नहीं लिख सकते। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले हर क्वेश्चन में पहले कवि का परिचय देना है। तो आप एक चीज़ याद है ना, सारे ही कवि का परिचय को अच्छे से रट लेना, अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि अगर आप वो कर लेंगे ना तो आप आ, कोई भी आंसर लिखेंगे ना तो आपको ना वो लिखने में बहुत इजी होगा, आपको अच्छे स्कोर मिल जाएगा, क्योंकि आप पहले इस कवि का परिचय देंगे थोड़ा सा, उसके बाद जो क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है उसी के साथ आप उसको लेकर आगे बढ़ेंगे। फिर आप उसको लिखेंगे कि यहाँ क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, फिर आप उसके बारे में लिखेंगे। ठीक है, जैसे कि पहला क्वेश्चन था मैथिलीशरण गुप्त का परिचय देते हुए उनके काव्य इतिहास बोध की चर्चा कीजिए। तो पहले मैंने परिचय लिखा हुआ था इसके अंदर, तो आप उस परिचय को अच्छे से पढ़ लो, याद कर लो। ठीक है, याद हो जाएगा, आप पढ़ लेंगे ना दो तीन बारी तो आपको अच्छे से हो जाएगा याद। तो परिचय पढ़ लो। उसके बाद हमने इतिहास बोध की चर्चा भी कर लेंगे। इतिहास बोध का मैंने लिखा हुआ है पूरा अच्छे से, ठीक है, वन पेज के अंदर, वन एंड वन पेज में लिखा हुआ है, तो आप वो लिख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या है, मैथिलीशरण गुप्त मैथिलीशरण गुप्त के काव्य में अभिव्यक्त समाज सुधार के स्वरों की चर्चा कीजिए। तो हमने समाज सुधार वाला भी लिखा हुआ है काव्य की विशेषता के अंदर, तो इसमें भी सबसे पहले हम इस क्वेश्चन में भी हम सबसे पहले मैथिलीशरण गुप्त का थोड़ा सा परिचय देंगे कि मैथिलीशरण गुप्त क्या थे, उनकी शिक्षा कैसी थी, है ना, उनके काव्य, उनकी रचनाएं कौन कौन सी थी। उसके बाद हम काव्य की विशेषताओं के अंदर आएंगे, उनके काव्य किस तरह से वो काव्य लिखते थे। उसके बाद हम बात करेंगे समाज सुधार के स्वरों की, कि उनका काव्य की विशेषता जो रही है वो समाज सुधार जो है वो भी एक महत्वपूर्ण विशेषता रही है उनके काव्य में। उन्होंने अपने काव्य में समाज सुधार के ऊपर भी काफ़ी कविताएं लिखी हैं, उन विषयों पर भी कविताएं लिखी हैं, तो ये सारी चीज़ें आप लिखेंगे। इसके बाद हमारा जो अगला क्वेश्चन था है वो है मैथिलीशरण गुप्त के काव्य में संरचना पक्ष पर विचार कीजिए। ठीक है, तो इस संरचना पक्ष पर विचार करना वही कि उनके काव्य की रचना वो किस तरह से करते थे। संरचना पक्ष के अंदर किसी का भी पूछो, इसमें बस यही आता है कि वो किस शैली में लिखते थे अपनी कविताओं को, किस तरह के शब्दों का प्रयोग करते थे, है ना, उनकी भाषा कैसी होती थी और वो भाषा जो प्रयोग करते थे उनमें कौन कौन से शब्द यूज़ करते थे, प्रयोग करते थे किनका, तो ये सारी चीज़ें आपको लिखनी होती है। तो संरचना पक्ष का भी मैंने आपको एक पेज के अंदर लिखकर, एक पेज में उसका लिखा हुआ है मैंने संरचना पक्ष की मैथिलीशरण गुप्त के काव्य के संरचना पक्ष कैसा था। और इसके बाद हमारा जो लास्ट क्वेश्चन था वो है राष्ट्रीय चेतना के विकास में मैथिलीशरण गुप्त के योगदान पर प्रकाश डालिए। तो सबसे भी आप सबसे पहले मैथिलीशरण गुप्त के बारे में थोड़ा सा परिचय देंगे, उसके बाद जो हमने राष्ट्रीय चेतना के बारे में लिखा हुआ है फिर हम वो लिखेंगे, जो कि काव्य की विशेषता में हमने राष्ट्रीय चेतना के विकास में उनका क्या योगदान रहा, फिर हम वो लिखेंगे। इस तरह से क्या है आपको जितने भी कवि होने वाले हैं इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं, उनका आंसर अगर आपसे किसी भी कवि से कोई भी सा भी क्वेश्चन आता है, आपको इसी तरह से लिखना है जैसे मैंने बताया है। डायरेक्ट वो टॉप वो आंसर मत लिखने लिख जाना जो उसमें पूछा है। उससे पहले आप थोड़ा सा पहले कवि के बारे में बताएं कि कवि का परिचय दें, उसका साहित्यिक परिचय दें कि उनकी कौन कौन सी रचनाएं थी, है ना, क्या क्या उनको उपाधि मिली। थोड़ा बहुत उनका परिचय देने के बाद फिर आप आंसर पर आएंगे कि क्वेश्चन में जो पूछा गया फिर आप उस चीज़ को लिखेंगे। तो इससे क्या है कि एक तो एक अच्छे तरीके से आप आंसर लिख पाएंगे, आपका आंसर बड़ा भी होगा। 16 मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको अपना आंसर लिखना है। 16 मार्क्स मतलब आपको 5 टू 6 पेजेस लिखने ही लिखने हैं, तो वो चीज़ आप ध्यान में रख के करना, ठीक है। अभी तो हम इस ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया, तो आज की वीडियो में हम सिर्फ एक ही क्वेश्चन करते हैं। बाकी के जो आगे जो बाकी के जो क्वेश्चन है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको करवा दूंगी। इसमें सिर्फ मैं एक ही क्वेश्चन कर पा करवा पाई हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ा सा बताना भी था आपको कि क्वेश्चन आपको किस तरह से लिखना है। इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में मैंने सिर्फ आपको एक ही क्वेश्चन करवाया है, बाकी के क्वेश्चन मैं आने वाली वीडियोस में करवा दूंगी और कोशिश करूंगी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मैं करवा पाऊँ एक वीडियो के अंदर। ये वीडियो तो काफ़ी बड़ा हो गया है, इसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन करवा पाई हूँ मैं आपको। बट हाँ, मैंने आपको ये समझा दिया कि आपको अपना आंसर किस तरह से लिखना है पेपर में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, आपको आंसर ठीक लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना और कमेंट करके बताना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। और आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much video को देख यहाँ तक देखने के लिए, एंड बाय।